किसान भाईयों नमस्कार मेरा नाम है पंकेश तिवारी और आपका स्वागत है आपके अपने यूटूब चैनल पंकेश की किसान पाट साला में किसान भाईयों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही सही जानकारी लेकर आ रही है ये वीडियो एक isp Belarus video है जिसकी वजासे आपको भी नई जानकारी मिलेगी और हमें भी नई जानकारी इसकी वजासे मिलेगी किसान भाईयों ये आप देख रहे हैं पीछे ये चने का खेथ है ये चने का खेथ चना जो है और नाली टू नाली बोया गया है मेडी चड़ा के बोया गया है और इसी नाली के बीच में हमने अरूई की बुगाई किया था फरूरी के पर्थम सब्ता में वो वीडियो हमने आ महीने में अरुई का एक भी पेड का जमाव नहीं हुआ है और हमने बीज की खुदाई की बीज को हमने खोद कर देखा तो हमने उसे देखा कि वो बीज सूख रहा है और इसमें बिल्कुल भी नमी नहीं है किसान भायों दुविधा की बात यह है कि चना जो है वो पकने वाला है उसमें फूल बनने के बाद उसमें फल लग रहा है और अभी चना पका नहीं है इस आवस्था में यदि हम चने की सिचाई करते हैं तो हमारा चना जो एक उसको सूख जाने का डर जो है वह 99 perinst है और यदि हम इस समय सिचाई नहीं करते हैं तो हमारी जो हमने अरूई की बुगाई किया है वो 100% तक नहीं जामेगी वो 100% सूख जाएगी हम इस दुविधा में हैं कि चना जो है वो अपने चरम अवस्था पर है यदि अभी चना सूख जाता है तो हमारी चार महीने की पूरी फसल बरबाद हो ज देखिएगा और इसके बाद एक हपते के बाद हम इसी खेट की दूसरी वीडियो डालेंगे और यह देखेंगे कि सिचाई करने के बाद क्या चना जो है वो सूख गया क्या अरूई में कुछ अंकुर निकल आया है कि नहीं निकल आया है किसान भाईयों अब हम फाइनले इ चना सुख जाता है और अरूई का जमा हो जाता है फिर भी हमें नुक्सान है लेकिन हम प्रयास करते हैं थोड़ा सा जो है देखते हैं कि कुछ हो पाता है की नहीं हो पाता है किसान भाईयों यह जानकारी आप देखिए और एक हप्ते के बाद आप दूसरी वीडियो इसी जानकारी के साथ लीजिए सभी किसान भायों को नमस्कार धन्यवाद फिर मिलते हैं नई जानकारी के साथ तब तक के लिए राम राम